नमस्कार दोस्तों फिर सभागत आपका एक नए वीडियो के साथ दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ अगर आपके पास Moto G40 है, G60 है या फिर G-Series का कोई और मॉडल है तो यहां पे आप APN reset कहसे कर सकते हैं तो APN reset तब करना होता है जब आपको यहां पे network issue ह होता है आप कभी आप out of station कहें वहां आपका network नहीं आ रहा है तो इस condition में आप network reset कर सकते हैं यानि की APN reset कर सकते हैं तो इसके लिए जब आप setting पे जाएंगे तो setting पे आपको यहां पे network and internet का option देखने को मेलेगा आप इस पे click कर लेंगे उसके बाद यहां पे mobile network का option देखने सकते हैं तो इस पे जाएंगे आप और यहां पे access point name आएगा आप इस पे click कर लेंगे और यहां पे three dot पे जाएंगे और reset to default का option आएगा आप इस पे जाके reset कर लेंगे इस step से आपको reset कर लेना है और आप अपने phone को एक बार restart कर लेंगे तो इस step से fix कर लेंगे अपनी problem I hope guys आपको जरूर पसंद आया होगा चली मिलते हैं आपको एक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार